स्पर्श रेखा एवं अभिलंब। किसी वक्र पर यदि कोई एक बिंदु है, उस बिंदु से होकर जाती हुई हम यदि एक रेखा खींचे तो वह उस वक्र के उस बिंदु से जाती हुई स्पर्श रेखा है। और यदि उस स्पर्श रेखा के लंबवत हम यदि किसी रेखा को खींचते हैं या उसका समीकरण ज्ञात करते हैं तो उसे उस वक्र के बिंदु से होकर जाने वाली अभिलंब कहते हैं। वक्र के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा की प्रवणता या ढाल उस बिंदु पर अवकलज के मान के बराबर होता है, ये हम जानते हैं। तो यहाँ पर हम किसी दिए गए वक्र के बिंदु से होकर के जाने वाली स्पर्श रेखा और अभिलंब का समीकरण ज्ञात करेंगे। इसके लिए आपको मूलतः दो अवधारणाएँ ज्ञात होनी चाहिए। पहला ये कि दोनों परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है। यहाँ पर हम जो स्पर्श रेखा खींचेंगे और एक अभिलंब खींचेंगे, ये दोनों परस्पर लंबवत होंगे। दूसरी बात यह कि दो समांतर रेखाओं की प्रवणताएँ आपस में बराबर होती है। तो इन दोनों अवधारणाओं का उपयोग हम इसको ज्ञात करने के लिए करेंगे। साथ ही आपने पिछले कक्षा में यह पढ़ा है कि दो बिंदु यदि P x one y one और दूसरा बिंदु Q x two y two हो, तो इन दोनों बिंदुओं से होकर के जाने वाली रेखा का समीकरण होता है y minus y one equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one, जहाँ पर ये जो y two minus y one upon x two minus x one है, यह रेखा की प्रवणता है। स्पर्श रेखाएँ एवं अभिलंब, टेंजेंट्स एंड नॉर्मल्स। हम देख चुके हैं कि वक्र के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा का ढाल या प्रवणता उस बिंदु पर अवकलज के मान के बराबर होता है। अवकलज के इस ज्यामितीय महत्व का उपयोग हम स्पर्श रेखाओं के समीकरण, अभिलंब तथा दो वक्रों के बीच का कोण ज्ञात करने में करेंगे। इसके लिए अब, अब हम व्यंजक ज्ञात करते हैं। माना कि पी एक्स वाई तथा Q x plus delta x y plus delta y वक्र y equal to f of x पर दो बिंदु है। जब बिंदु Q वक्र के अनुदिश चलकर बिंदु P के अत्यंत नजदीक प्रवृत्त होता है, तब जीवा PQ की सीमांत स्थिति बिंदु P पर वक्र की स्पर्श रेखा कहलाती है। तब जीवा PQ का समीकरण कुछ इस प्रकार होगा, capital Y minus small y equal to small y plus delta small y minus small y upon small x plus delta x minus small x into capital X minus small x.
जैसा कि आप जानते हैं कि दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण ये होता है y minus y one equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one. उस सूत्र का उपयोग करके हमने यहाँ पर जीवा पी क्यू का समीकरण लिखा है। अब इसे यदि सरल करेंगे तो पहला जो पद y two minus y one upon x two minus x one है, इसे हम delta y by delta x से रिप्लेस कर सकते हैं। तो हमें मिल जाएगा capital Y minus small y equal to delta y upon delta x into capital X minus small x. अब p of x y बिंदु है, पर स्पर्श रेखा का समीकरण हमें मिल जाएगा capital Y minus small y equal to limit delta x tends to zero delta y upon delta x into capital X minus small x. अब लिमिट अप्लाई कर देने के बाद इसे हम dy by D x लिख सकते हैं। तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा capital Y minus small y equal to d y by d x into capital X minus small x. यदि x1 y1 बिंदु P का निर्देशांक है, तब स्पर्श रेखा का समीकरण हम कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं, जहां पर स्मॉल x को x1 और स्मॉल y को y1 से रिप्लेस करने पर हमें वह प्राप्त होगा। तो यह हमें मिलेगा capital Y minus small y one equal to d y by d x at x one y one into capital X minus x one. अब चाहें तो d y by d x at the point x one y one को tan साई से रिप्लेस कर सकते हैं। तो tan psi equal to d y by d x at the point x one y one. अब इस सूत्र को लेकर के कुछ एनालिसिस करते हैं। वक्र के बिंदु x1 y1 पर स्पर्श रेखा x अक्ष के समांतर होगी यदि psi equal to zero मिलेगा, अर्थात tan psi equal to zero प्राप्त होगा। तो इससे हम यह लिख सकते हैं कि dy by d x at the point x one y one equal to zero, और इसका समीकरण हमें प्राप्त होगा capital Y minus small y one equal to zero. दूसरी स्थिति है जब बिंदु x1 y1 पर स्पर्श रेखा x अक्ष के लंबवत होगी, अर्थात psi equal to pi by two. अब इसमें tan apply करेंगे तो मिल जाएगा tan psi equal to infinity, या फिर dy by dx at the point x1 y1 equal to infinity. और यदि इसे उल्टा कर दें, dx by dy कर दें, तो हम लिख पाएंगे dx by dy at the point x1 y1 equal to zero, और इसका समीकरण हमें प्राप्त होगा x minus x one equal to zero. तो ये x minus x one equal to zero उस रेखा का समीकरण है जो कि y अक्ष के समांतर है।
या फिर y अक्ष से x1 दूरी पर स्थित है। इसी प्रकार capital Y minus Y one equal to zero ये उस रेखा का समीकरण है जो कि x अक्ष के समांतर है या फिर x अक्ष से y1 दूरी पर स्थित है। चलिए आइए आगे देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित वक्रों की स्पर्श रेखाओं की प्रवणता ज्ञात कीजिए, जिसमें पहला प्रश्न हमें दिया गया है y equal to two x square minus one के बिंदु x equal to one पर। तो पहली बात यह कि दिया गया वक्र का समीकरण ये है y equal to two x square minus one. तो जैसा कि आपको ज्ञात है कि किसी दिए गए वक्र की प्रवणता ज्ञात करने के लिए हम dy by D x ज्ञात करते हैं यदि फलन y और x के रूप में दिया गया है। तो ये दिया गया फलन है और स्पर्श रेखा जो है, स्पर्श रेखा ये कहां पर है, x equal to one पर है। सो यहां से हम y equal to two x square minus one इसे समीकरण एक नाम देते हैं। दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं x के सापेक्ष तो मिल जाएगा dy by d x equal to four x. अब x equal to one पर तो इसे हम लिखेंगे dy by D x प्रवणता किस स्थान पर, x equal to one पर। X के स्थान पर यहाँ पर हम वन रख देते हैं तो four into one that is four. तो इस प्रकार इस रेखा की स्पर्श रेखा की x equal to one पर जो प्रवणता है यह हमें चार प्राप्त हो रहा है। तो इसे हम लिखेंगे कि स्पर्श रेखा की प्रवणता m equal to four है। ये फलन है, इसका स्पर्श रेखा जो है वो x equal to one पर है, तो उसकी प्रवणता हमें यहां से चार प्राप्त हुआ और यही हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला फलन या वक्र दिया गया है four x square into nine y square equal to thirty six के बिंदु three root two upon two और रूट टू पर यह कोऑर्डिनेट दिया हुआ है। तो दिए गए वक्र का समीकरण दिए गए वक्र का समीकरण यह है four x square plus nine y square equal to thirty six. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। समीकरण एक के दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर तो मिल जाएगा एट एक्स प्लस ये मिल जाएगा एटीन वाई और y का d y by d x equal to zero. Thirty six constant है, इसका अवकलन हमें शून्य प्राप्त होगा। अल्टीमेटली हमें d y by d x की वैल्यू चाहिए होती है, तो हम लिखेंगे eighteen y d y by d x equal to minus eight x और यहाँ से हम लिख सकते हैं d y by d x equal to minus eight x upon eighteen y या फिर minus four by nine into x by y. अब इसका समीकरण दो हम नाम दे देते हैं। अब हमें बिंदु जो निर्देशांक दिया गया था three root two by two और रूट टू, इस पर हमें प्रवणता या स्पर्श रेखा की ढाल ज्ञात करनी है। तो इसे हम लिखेंगे d y by d x किस बिंदु पर, तो three root two upon two और रूट टू पर। X के स्थान पर यह रख देंगे और y के स्थान पर यह मान रखेंगे और आगे सरल करेंगे। तो ये minus four by nine, x की वैल्यू है three root two upon two और y की वैल्यू है रूट टू। तो देखिए ये रूट टू और ये रूट टू कैंसिल हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, दो दूनी चार, तो यहाँ से मिल रहा है ऋण दो बटे नौ गुना तीन। तो इस तरीके से आपको मिल रहा है ये तीन तीन हो जाएगा तो ऋण दो बटे तीन। तो हमें जो प्रवणता चाहिए थी, या इसे हम लिखेंगे कि अभीष्ट प्रवणता m बराबर ऋण दो बटे तीन है, जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अब प्रश्न दिया गया है कि दिए गए बिंदुओं पर दिए गए या फिर निम्नलिखित वक्रों के स्पर्श रेखाओं का झुकाव ज्ञात कीजिए। स्पर्श रेखा का झुकाव का मतलब है कि वह स्पर्श रेखा x अक्ष के साथ जो कोण बना रहा है वह हमें ज्ञात करना है। इसमें पहला प्रश्न दिया गया है y square equal to four x, parabola का इक्वेशन है के बिंदु वन टू पर। तो पहली बात यह है कि दिया गया वक्र है, दिया गया वक्र या दिया गया वक्र का समीकरण Y square equal to four x. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। दोनों पक्षों का x के सापेक्ष हम अवकलन करेंगे तो y square का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा टू वाई और फिर y का d y by d x और इसका करेंगे तो मिल जाएगा फोर। अल्टीमेटली हमें d y by d x की वैल्यू चाहिए होती है, तो d y by d x equal to four upon two y solve करने पर आपको मिल जाएगा टू बाई वाई। मान लेते हैं कि यह समीकरण दो है। अब वक्र एक के बिंदु, कौन सा बिंदु है, एक दो पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता ये टू बाई वाई है। D y by d x जो है यह बिंदु एक दो पर खींची गई रेखा की प्रवणता हमें मिल जाएगा d y by d x at कौन सा पॉइंट, वन टू, ये टू बाई वाई है तो टू बाई वाई, वाई के स्थान पर हम टू रखेंगे तो अल्टीमेटली हमें यहाँ पर मिल गया वन। और आप जानते हैं कि किसी रेखा की प्रवणता
कि टेन फोर्टी फाइव डिग्री के लिए, या फिर आप इसे हम tan pi by four radian भी बोलते हैं, रेडियन में देखा जाए तो इसकी वैल्यू वन होती है। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू अगर कैलकुलेट की जाए तो theta equal to forty five degree, और यही स्पर्श रेखा का एक्स अक्ष के साथ झुकाव है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि वक्रों के स्पर्श रेखाओं का झुकाव ज्ञात कीजिए, जिसमें हमें फलन दिया गया है x equal to a sine cube theta और y equal to a cos cube theta के theta equal to three pi by four पर। तो दिया गया जो वक्र है ये x और y के पदों में है, तो हम लिखेंगे दिया गया वक्र x equal to a sine cube theta, y equal to a cos cube theta. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। अब इन दो, दोनों समीकरणों को थीटा के सापेक्ष अवकलन करेंगे, क्योंकि दोनों फलन जो है अलग-अलग थीटा पर डिपेंड कर रहा है। तो हमें मिल जाएगा dx by d theta equal to, यह हमें मिल जाएगा three a sine square theta और साइन थीटा का कॉस थीटा। इसी प्रकार ये d y by d theta equal to three a cos square theta और कॉस स्क्वायर थीटा का माइनस साइन थीटा।
तो इस प्रकार हम यहाँ से लिख सकते हैं d x by d theta equal to three a sine square theta cos theta. मान लेते हैं कि ये जो है ये समीकरण दो है और ये जो मान हमें प्राप्त हुआ है ये समीकरण तीन है। तो जैसा कि आप चैन रूल जानते हैं या इसे श्रृंखला नियम भी कहते हैं, श्रृंखला नियम या चैन रूल अवकलन में हमने इसे देखा था। तो dy by D x को आप लिख सकते हैं d y by d theta divided by d x by d theta. तो इस तरीके से d y by d theta ये value minus three a cos square theta sine theta divided by d x by d theta, this is three a sine square theta cos theta. तो three a three a cancel हो गया और यहाँ से एक साइन साइन थीटा कैंसिल और यहाँ से एक कॉस थीटा कैंसिल। तो अल्टीमेटली हमें मिल रहा है minus cos theta divided by sine theta. Solve करने पर आपको मिल जाएगा माइनस कॉट थीटा। तो d y by d x equal to मिल रहा है हमें माइनस कॉट थीटा। मान करके चलते हैं कि ये समीकरण चार है। अब वक्र एक जो समीकरण हमने लिखा है पर बिंदु, और बिंदु क्या है, theta equal to three pi by four पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता। तो ये हमें प्रवणता तो मिल गई है, लेकिन किस बिंदु पर, theta equal to three pi by four पर। तो इसे हम लिखेंगे d y by d x at theta equal to three pi by four. तो यहाँ पर थीटा के स्थान पर हम three pi by four value put कर देंगे, तो मिल जाएगा minus cot minus cot three pi by four. तो ये तो मिल गया हमें m रेखा की प्रवणता। ये माइनस कॉट 135 डिग्री में आपको मिल जाएगा जब रेडियन को हम डिग्री में कन्वर्ट करेंगे। और 135 डिग्री को हम लिख सकते हैं 180 डिग्री माइनस 45 डिग्री, मिल जाएगा माइनस कॉट 180 माइनस 45 डिग्री। तो कॉट 180 माइनस थीटा ये हमें मिल जाएगा माइनस कॉट थीटा, और माइनस और माइनस अल्टीमेटली मिल जाएगा प्लस। तो यहाँ से मिल रहा है m equal to cot theta, और थीटा के स्थान पर है 45 डिग्री, और ये भी वन होता है। तो मान लेते हैं कि यह समीकरण पाँच है। माना वक्र एक के बिंदु theta equal to three pi by four पर खींची गई स्पर्श रेखा का x अक्ष के साथ झुकाव या x अक्ष से धनात्मक दिशा में अल्फा कोण बनाती है। तो इसे हम लिख सकते हैं m equal to tan alpha equal to one, ये प्रवणता ये वन और ये टेन फोर्टी फाइव डिग्री के लिए होता है। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा alpha equal to forty five degree और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। प्रश्न दिया गया है कि दर्शाइए कि वक्र y equal to x square minus five x plus six के बिंदु टू ज़ीरो तथा थ्री ज़ीरो पर स्पर्श रेखाएँ लंबवत हैं। ये हमें सिद्ध करना है। तो इसके लिए हम ये करेंगे कि जो दिया गया समीकरण है उसे हम dy by D x निकालेंगे और इन दोनों बिंदुओं पर dy by D x की वैल्यू पुट कर देंगे तो हमें उस रेखा की प्रवणता मिल जाएगी बिंदु टू ज़ीरो पर और बिंदु थ्री ज़ीरो पर। दोनों रेखाओं की प्रवणताएँ या दोनों रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल यदि ऋण एक होता है तो हम यह कह सकते हैं कि दोनों रेखाएँ परस्पर लंबवत है। यह कंसेप्ट हमने सरल रेखा में पढ़ा था, जहाँ पर दो समांतर रेखाओं की प्रवणताओं, दो समांतर रेखाओं की प्रवणताएँ बराबर होती है और दो परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है। तो इस कंसेप्ट का हम यहाँ पर उपयोग करेंगे। तो हम लिखेंगे कि दिया गया वक्र है। Y equal to x square minus five x plus six. अब दोनों पक्षों का x के सापेक्ष जब अवकलन करेंगे तो हमें मिल जाएगा dy by d x equal to two x minus five. मान लेते हैं कि यह समीकरण दो है। अब वक्र के बिंदु, दो बिंदुएँ दी गई थी, एक है टू ज़ीरो पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता, तो इसे हम लिखेंगे dy by d x at point two zero और तो इसमें यहाँ पर भी टू एक्स माइनस फाइव जो है x के स्थान पर शून्य, x के स्थान पर दो और y के स्थान पर शून्य रख करके मान निकालेंगे। तो मान लेते हैं कि इसकी प्रवणता है m1, तो यहाँ पर लिखेंगे दो गुना दो चार और चार ऋण पाँच करेंगे तो मिल जाएगा ऋण एक। तो इस तरीके से पहले बिंदु पर स्पर्श रेखा की प्रवणता ये हमें ऋण एक मिला है। अब वक्र का जो दूसरा बिंदु है, वक्र के बिंदु
तीन शून्य पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता निकालेंगे। तो dy by d x at three zero. अब यहाँ पर टू एक्स माइनस फाइव में भी x के स्थान पर तीन और y के स्थान पर शून्य रख देंगे। तो मान लेते हैं कि इसकी प्रवणता है m2, तो m2 मिल जाएगा टू इंटू थ्री, एक्स के स्थान पर थ्री रखेंगे, माइनस सिक्स, तो दो गुना तीन छः, छः ऋण पाँच बराबर एक। तो यहाँ से हमें मिल रहा है m2 बराबर एक। तो ये एक बिंदु पर प्रवणता है और ये दूसरी बिंदु पर प्रवणता है। तो जैसा कि अगर मैं इसे समीकरण का नाम दे दूं, मान लेते हैं कि समीकरण तीन है और ये समीकरण चार है, तो समीकरण तीन व चार से दोनों की प्रवणताओं का गुणनफल ले लेते हैं, m one into m two, तो minus one into minus one, यह हमें मिल गया माइनस वन। तो चूंकि दोनों रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक है, अतः यह दोनों बिंदु से जो स्पर्श रेखा खींची गई थी यह परस्पर लंबवत है, यह सिद्ध होता है। तो इसे हम लिखेंगे कि अतः बिंदु दो शून्य व तीन शून्य पर खींची गई रेखाएं या खींची गई स्पर्श रेखाएं परस्पर लंबवत है, यह सिद्ध होता है। अगला प्रश्न दिया गया है कि यदि वक्र x y plus a x plus b y equal to two के बिंदु वन वन पर स्पर्श रेखा की प्रवणता टू है तो ए और बी का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमें जो वक्र का समीकरण दिया गया है और उस पर एक बिंदु है, उसकी प्रवणता हमें दे दी गई है, इसका मान हमें दो प्राप्त हो रहा है। और यहाँ पर दो चर राशि है ए और बी, इसका मान हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया है। तो इसके लिए हम यह करेंगे कि दिया गया जो वक्र का समीकरण है उसे डिफरेंशिएट करके या अवकलन करके dy by D x का मान ज्ञात करेंगे और बिंदु एक एक पर स्पर्श रेखा की प्रवणता दे दी गई है, तो उस मान का उपयोग करके हम एक रैखिक समीकरण लेकर के आएंगे और उसके बाद दो रैखिक समीकरण हमें प्राप्त होंगे और इसको सरल करने के बाद हमें दोनों चर राशियों अर्थात ए और बी का मान प्राप्त हो जाएगा। चलिए सरल करते हैं। तो पहले हम लिखेंगे दिया गया वक्र है x y plus a x plus b y equal to two. मान लेते हैं कि ये समीकरण एक है। समीकरण एक का x के सापेक्ष दोनों पक्षों का हम अवकलन करेंगे। तो पहले फलन का पहले फलन का अवकलन करेंगे तो x के सापेक्ष तो एक मिल जाएगा और हमें मिलेगा y। फिर x और dy by D x. अब इस पद का x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो a तो कांस्टेंट है और इसके जगह में हमें मिल जाएगा एक, तो एक गुना a ये मिल गया a। इसके बाद b constant है तो b dy by d x equal to zero. दो अचर राशि है, इसका अवकलन हमें मिल जाएगा शून्य। दो ऐसे पद है जहां पर हमें dy by D x मिल रहा है, तो इससे हम dy by D x को उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं। यह है x और यह है b, तो ये a x plus b और फिर dy by D x, और ये y और a है, इन दोनों को हम पक्षांतर कर देते हैं तो मिल जाएगा माइनस वाई माइनस ए। या फिर यहां से हम यदि dy by d x calculate करना चाहें तो मिल जाएगा dy by D x, और इन दोनों से हम माइनस को कॉमन ले लेते हैं तो ये y plus ए और फिर ये अपॉन x plus B. मान लेते हैं कि ये समीकरण दो है। अब वक्र के बिंदु, बिंदु दिया गया था एक एक पर, मान लेते हैं कि ये बिंदु P, एक एक पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता हम निकालेंगे। खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता, तो इसका मतलब ये कि ये जो dy by D x है इसकी प्रवणता एक एक पर निकाल रहे हैं। इसका मतलब ये कि minus of y plus a upon x plus b, इसमें x के स्थान पर एक और y के स्थान पर एक, यह मान हम रख करके सरल करेंगे। मान लेते हैं कि यहां से हमें जो प्राप्त हो रहा है यह m है, तो ये m equal to यहाँ पर वैल्यू पुट कर देते हैं, माइनस साइन, y के स्थान पर एक रखेंगे और ये a, और फिर x के स्थान पर एक रखेंगे और ये b। तो m equal to हमें मिल रहा है minus of one plus a upon one plus b. अब प्रश्न में देखिए कि यहाँ पर दिया गया है कि यदि वक्र एक्स वाई धन ए एक्स धन बी वाई बराबर दो के बिंदु एक एक पर स्पर्श रेखा की प्रवणता दो है, इसका मतलब ये कि m का मान हमें दो दे दिया है, तो यहाँ से हम मान रख देंगे दो बराबर ऋण एक धन ए बटे एक धन बी। चूंकि दिया गया है कि प्रवणता जो है यह दो है। अब इसका हम तिर्यक गुणा करते हैं और समीकरण लेकर के आते हैं। तो आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा इसको टू इंटू वन टू और ये two b equal to minus of one plus a, और आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा टू प्लस टू बी और ये आकर के ऐड हो जाएगा one plus a equal to zero, या फिर a plus two b plus three equal to zero. ये हमें समीकरण मिल रहा है। मान लेते हैं कि ये समीकरण तीन है।
अब चूँकि बिंदु एक एक पर वक्र एक भी स्थित है, अर्थात ये जो वक्र हमें मिल रहा है एक्स वाई धन ए एक्स धन बी वाई बराबर दो, इसी वक्र पर एक स्थित बिंदु है एक एक, तो बिंदु का निर्देशांक इस वक्र के समीकरण को भी संतुष्ट करेगा। तो यहाँ से हमें एक दूसरा समीकरण मिल जाएगा। तो हम लिखेंगे कि वक्र एक पर बिंदु एक एक स्थित है, या उल्टा भी लिख सकते हैं कि एक एक पर वक्र गुजर रहा है। तो इसका मतलब ये कि उस समीकरण या वक्र का जो समीकरण है वो उस बिंदु के निर्देशांक को या बिंदु के समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो x के स्थान पर एक और y के स्थान पर एक रख देते हैं इस समीकरण एक में, तो मिल जाएगा one into one one plus a into one plus b into one equal to two, और दो को इधर पक्षांतर कर देते हैं तो मिल जाएगा a plus b minus one equal to zero. मान लेते हैं कि ये समीकरण चार है। तो हमें दो समीकरण मिल रहा है, a plus two b plus three equal to zero और दूसरा a plus b minus one equal to zero. समीकरण तीन और समीकरण चार को सरल करके हम a और b का मान ज्ञात करेंगे। समीकरण तीन व चार से समीकरण तीन है a plus two b plus three equal to zero और चौथा समीकरण है a plus b minus one equal to zero. वज्र गुणनखंड विधि से हम इसे सरल करेंगे। वज्र गुणनखंड विधि से आपके पास और भी विधियाँ हैं जिसमें आप प्रतिस्थापन विधि का उपयोग कर सकते हैं या विलोपन विधि का भी उपयोग कर सकते हैं। अल्टीमेटली हमें a और b का मान चाहिए, तो a upon इसका कोफिशिएंट टू और ये माइनस वन मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा माइनस टू, फिर माइनस यहाँ पर थ्री और इसका कोफिशिएंट वन, तो थ्री इंटू वन मिल जाएगा थ्री, फिर minus b upon one into minus one minus one, फिर minus sign three into one three, फिर one upon one into one one minus one into two two. तो इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा a upon minus five equal to minus और माइनस प्लस हो जाएगा तो बी अपॉन फोर और वन अपॉन माइनस वन। तो पहले और अंतिम की तुलना करेंगे तो मिल जाएगा a equal to minus five by minus one, that implies a equal to five. तो a का मान हमें प्राप्त हो गया और दूसरे और अंतिम की तुलना करने पर हमें मिल जाएगा b equal to four upon minus one, that implies b equal to minus four. तो ये a और b का मान प्राप्त हो गया पाँच और चार, जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।
प्रश्न है कि वक्र four x square plus nine y square equal to one पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जहाँ पर स्पर्श रेखाएँ रेखा two y plus x equal to zero के लंबवत है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि वक्र का समीकरण दिया गया है, इसका अवकलन करके हम dy by D x का मान ज्ञात कर लेंगे। और चूँकि यहाँ पर कहा गया है कि वह बिंदु ज्ञात करना है जहाँ पर स्पर्श रेखाएँ रेखा two y plus x equal to zero के लंबवत हैं, तो जैसा कि हम जानते हैं कि दो परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है, तो इस अवधारणा का उपयोग करके हम इस प्रश्न के उत्तर तक पहुंचेंगे। तो पहला दिया गया वक्र का समीकरण है, दिया गया वक्र ये है four x square plus nine y square equal to one. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। समीकरण एक का दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष हम कर देंगे, तो लेफ्ट साइड में मिल जाएगा eight x plus eighteen y और d y by d x equal to zero, क्योंकि एक अचर राशि है, इसका अवकलन हमें शून्य प्राप्त होगा। तो यहाँ से हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं पहला एटीन वाई और d y by d x equal to minus eight x, और यहाँ से d y by d x equal to minus eight x upon eighteen y, या फिर और आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा d y by d x equal to minus four x upon nine y. मान लेते हैं कि यह समीकरण दो है। अब यहाँ पर हमें बिंदुएँ ज्ञात करनी है, तो पहला एक बिंदु हम यह लेकर के चलेंगे कि P x one y one है, तो लिखेंगे कि वक्र एक के बिंदु P x one y one या मान करके चल रहे हैं हम, पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता, तो इसे हम लिखेंगे d y by d x at the point x one y one, x one y one पर इसकी प्रवणता, तो x के स्थान पर चलिए पहले लिख लेते हैं minus four x upon nine y at the point x one y one. तो मान लेते हैं कि इसकी जो प्रवणता है यह m है, तो m equal to minus four x one upon nine y one. तो ये हमने m का मान ज्ञात किया, मान लेते हैं कि ये समीकरण तीन है। अब दूसरी बात यह की जा रही है कि स्पर्श रेखाएँ जो है रेखा two y plus x equal to zero के लंबवत है, तो two y plus x equal to zero यह रेखा है, इसकी प्रवणता हम ज्ञात कर लेते हैं।
तो दिया है स्पर्श रेखा जो है यह दूसरी रेखा two y plus x equal to zero के लंबवत है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि y equal to m x plus c रेखा का प्रवणता स्वरूप है, जहां पर m रेखा की प्रवणता और c रेखा द्वारा y अक्ष पर काटा गया अंतःखंड को प्रदर्शित करता है। तो इसको हम इस फॉर्मेट में पहले अरेंज करेंगे, फिर तुलना करके m का मान ज्ञात करेंगे। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं two y equal to minus x या फिर y equal to minus x upon two और प्लस जीरो भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर इसे अगर आप तुलना करेंगे तो m का मान हमें माइनस वन बाई टू प्राप्त होता है। तो लिखेंगे कि प्रवणता मान लेते हैं कि ये m1 है, तो यहां से हमें मिल जाएगा माइनस वन बाई टू, ये चार है, तो तीन और चार ये दोनों प्रवणताएं हमें मिल गई दोनों रेखाओं की। और जैसा कि आप जानते हैं कि दो परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है, तो हम इसे लिखेंगे कि स्पर्श रेखा और दी गई रेखा, दी गई रेखा two y plus x equal to zero पर लंबवत है। तो यहां से m into m one equal to minus one हमें प्राप्त होगा। M का मान minus four x one upon nine y one और एम टू का मान minus one by two equal to minus one. तो इसे हम सॉल्व करते हैं, माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ से आपको मिल जाएगा x one upon y one equal to, यहाँ से दो एकम दो और दो दूनी चार, ये दो बटे नौ हो जाएगा, तो उधर जाकर के नौ बटे दो हो जाएगा, तो ये नौ बटे दो ऋण नौ बटे दो। यहाँ से हम x1 का मान ज्ञात कर सकते हैं, तो यहाँ से हम लिखेंगे x1 one equal to ऋण नौ बटे दो वाई वन। इसे हम समीकरण पांच का नाम दे देते हैं। तो ये जो बिंदु है x1 हमें प्राप्त हो गया है। अब ये जो बिंदु है x1 y1, यह इस वक्र पर भी स्थित है, अतः यह बिंदु का जो निर्देशांक है यह वक्र के, इस वक्र के समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो यह जो स्पर्शी बिंदु था x1 y1, यह वक्र एक पर स्थित है।
तो वक्र का जो हमारा समीकरण था four x square plus nine y square equal to one, x के स्थान पर एक्स वन और वाई के स्थान पर हम वाई वन रख देंगे, तो ये हमें एक दूसरा समीकरण मिल गया। अब वहां पर समीकरण पांच में हमने एक्स वन का मान निकाला था, उसे हम यहाँ पर रख देते हैं। तो यहाँ से मिल जाएगा four into minus nine by two y one और इसका whole square plus nine y one का स्क्वायर इक्वल टू वन। अब इसे आगे सरल करते हैं। फोर इंटू इसका स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा नौ ऋण नौ का वर्ग इक्यासी और दो का वर्ग चार और ये वाई वन का वर्ग, फिर ये नौ वाई वन का वर्ग बराबर एक, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये एटी वन प्लस नाइन और फिर ये वाई वन का स्क्वायर इक्वल टू वन। तो यहाँ से मिल रहा है वाई वन का स्क्वायर, ये इक्यासी और नौ जोड़ेंगे मिल जाएगा नब्बे, तो वाई वन का वर्ग बराबर एक बटे नब्बे, या फिर यहाँ से हम लिख सकते हैं वाई वन बराबर धन ऋण एक बटे वर्गमूल नब्बे। और इसे यदि और आप सरल करना चाहें तो हम लिख सकते हैं वाई वन बराबर प्लस माइनस वन अपॉन नौ को लिख सकते हैं तीन गुना तीन, तो वर्गमूल नौ मिल जाएगा तीन और फिर वर्गमूल दस यहाँ पर रहेगा। तो इस तरीके से हमें ये वाई वन का मान प्राप्त हो चुका। अब दो स्थितियां बनेगी, जब y का मान धनात्मक होगा वाई वन का और जब y का मान ऋणात्मक होगा। तो पहले स्थिति लेकर के चलते हैं, जब y one बराबर एक बटे तीन वर्गमूल दस है, तो यहां से हम x1 का मान ज्ञात करेंगे। x1 बराबर ऋण नौ बटे दो वाई वन ये मान है, तो y1 का मान हम यहाँ पर रख देते हैं ऋण नौ बटे दो और फिर एक बटे गुणा एक बटे तीन वर्गमूल दस, और तो ये तीन तिया नौ मिल जाएगा, तो ऋण तीन बटे दो और ये वर्गमूल दस। तो जब हमें y1 का मान ये रखा था तब हमें x1 का मान x1 बराबर ऋण तीन बटे दो और फिर ये बटे में वर्गमूल दस, ये हमें प्राप्त हुआ। अब दूसरी स्थिति, जब y1 बराबर ऋण एक बटे तीन वर्गमूल दस है, तब x1 बराबर ऋण नौ बटे दो, तो अब y1 के स्थान पर हम ये मान रखेंगे, तो ये इंटू हो जाएगा minus one upon three, minus one upon three root ten, तो ये तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तो मिल जाएगा ऋण तीन बटे दो वर्गमूल, ऋण और ऋण धन हो जाएगा, धन तीन बटे दो वर्गमूल दस। तो इस तरीके से हमें जो मान प्राप्त हुआ है x1 का, यह है तीन बटे दो वर्गमूल दस।
तो ये y1 का मान जब ऋण एक बटे तीन वर्गमूल दस है तो x1 का मान तीन बटे दो वर्गमूल दस है। तो इस प्रकार हमें स्पर्शी बिंदु के निर्देशांक प्राप्त हो चुके हैं। तो हम इसे लिखेंगे, अतः अभिष्ट स्पर्शी बिंदु P x one y one, ये हम लिख सकते हैं x का मान ऋण तीन बटे दो वर्गमूल दस ये, और y one का मान इसके सापेक्ष है एक बटे तीन वर्गमूल दस, और दूसरा ये है तीन बटे दो वर्गमूल दस और इसके सापेक्ष y का मान ऋण एक बटे तीन वर्गमूल दस है, और यही वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित वक्रों से स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए, जहां पर है x equal to theta plus sine theta, y equal to one plus cos theta के theta equal to pi by four पर। तो दिया गया वक्र का समीकरण पहले हम लिखेंगे। दिया गया वक्र x equal to theta plus sine theta और y equal to one plus cos theta, मान के चलते हैं कि ये समीकरण एक है। अब इस दोनों समीकरण को, दोनों पक्षों को थीटा के सापेक्ष हम अवकलन करेंगे। तो यहां से मिल जाएगा dx by d theta, theta का अवकलन एक और साइन थीटा का अवकलन कॉस थीटा। इसी प्रकार y के लिए dy by d theta equal to एक तो कांस्टेंट है तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा शून्य और कॉस थीटा का अवकलन माइनस साइन थीटा। तो इस तरीके से हम ये मान करके चलते हैं कि ये समीकरण दो है और ये समीकरण तीन है। अल्टीमेटली हमें dy by D x चाहिए होगा, तो श्रृंखला नियम या फिर चैन रूल से आप लिख सकते हैं dy by d x equal to dy by d theta upon d x by d theta. यहाँ से ये शून्य है, ये माइनस साइन थीटा और ये d x by d theta, तो ये वन प्लस कॉस थीटा, ये मान हमें प्राप्त हुआ है। अब मान लेते हैं कि ये हमारा समीकरण चार है। अब वक्र एक पर स्पर्शी बिंदु P जो है वो theta equal to pi by four पर हमें स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना है। तो उसके लिए हम पहले स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात कर लेते हैं। तो इसे हम लिखेंगे कि वक्र एक पर स्पर्शी बिंदु P theta equal to pi by four पर स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा हम नाम दे सकते हैं पीटी, और इसकी हम प्रवणता निकालेंगे कि प्रवणता dy by d x at theta equal to pi by four पर, इसमें minus sine theta upon one plus cos theta, और थीटा के स्थान पर हम रखेंगे पाई बाई फोर। तो यह मान करके चलते हैं कि यहाँ पर हमें जो प्रवणता मिलने वाली है यह m है, और हमें मिल जाएगा minus sine pi by four upon one plus cos pi by four, तो मिल जाएगा minus one by root two upon one plus one by root two. यदि इसे और सरल करना चाहें तो हमें मिल जाएगा m equal to minus one by root two और ये रूट टू प्लस वन और ये रूट टू, ये root two root two cancel हो जाएगा, हमें मिल जाएगा minus one upon root two plus one. मान लेते हैं कि ये समीकरण पाँच है। अब जैसा कि आप जानते हैं कि दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण y minus y one equal to m x minus x one, जहां पर m रेखा की प्रवणता और एक्स वन वाई वन वह बिंदु है जिससे यह रेखा होकर के गुजरती है। तो इस समीकरण का उपयोग करेंगे और आगे हम सरल करेंगे। रेखा के समीकरण से, तो इसे लिखेंगे वक्र, वक्र एक पर स्पर्शी बिंदु P theta equal to pi by four पर खींची गई स्पर्श रेखा का समीकरण y minus Y one, और वाई वन अर्थात यह बिंदु one plus cos theta equal to m, m रेखा की प्रवणता हमें यह मिली है minus one upon root two plus one, फिर x माइनस एक्स वन और एक्स वन का मान theta theta plus sine theta, और किस बिंदु पर ज्ञात कर रहे हैं तो वह है theta equal to pi by four पर। तो हम यहाँ पर मान रख देंगे y माइनस वन और माइनस माइनस और प्लस माइनस और थीटा के स्थान पर पाई बाई फोर, फिर ये minus one by root two plus one और फिर x minus theta, theta के स्थान पर पाई बाई फोर और माइनस और plus minus sine pi by four.
अब यहाँ पर मान रखेंगे और फिर आगे सरल करेंगे। तो cos pi by four one by root two, तो ये y minus one minus one by root two equal to minus one upon root two plus one और x minus pi by four minus one by root two. तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड को तो हम सॉल्व नहीं कर सकते, लेकिन राइट हैंड साइड में जो मान हमें प्राप्त हो रहे हैं इसका हम परिमेयकरण कर देते हैं। तो ये रूट टू माइनस वन से मल्टीप्लाई और रूट टू माइनस वन से डिवाइड कर रहे हैं, तो ये pi minus pi by four और फिर ये minus one by root two, हमें मिल जाएगा y minus one minus one by root two equal to, अंश में हमें राशि मिल जाएगी माइनस रूट टू और माइनस और minus plus upon a plus b into a minus b, a square minus b square. Root two का वर्ग करेंगे तो मिल जाएगा टू और वन का स्क्वायर करेंगे तो वन मिल जाएगा। फिर ये x minus pi by four minus one by root two, आगे सॉल्व करेंगे तो हम लिखेंगे y minus one minus one by root two equal to, इसको क्रम को बदल देते हैं तो वन माइनस रूट टू और ये अपॉन वन है तो इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है, into x minus pi by four minus one by root two. और यही जो है यह अभीष्ट स्पर्श रेखा पी टी का समीकरण है।
वक्र y equal to f of x के किसी बिंदु x1 y1 पर अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना। तो पहली बात यह कि अभिलंब क्या होता है, तो एक वक्र y equal to f of x दिया गया है, उसके किसी बिंदु से होकर के जाने वाली स्पर्श रेखा का समीकरण हमें दिया गया होगा। तो इस स्थिति में हम उस बिंदु से होकर के जाने वाली अभिलंब का समीकरण ज्ञात करेंगे, अर्थात फलन के उस बिंदु से होकर के जाने वाली स्पर्श रेखा का समीकरण हमें दिया गया है और स्पर्श रेखा और अभिलंब एक दूसरे के परस्पर लंबवत होंगे, अर्थात स्पर्श रेखा की प्रवणता यदि हमें मिल जाए तो अभिलंब की प्रवणता भी मिल जाएगी, क्योंकि दो परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है। तो इस अवधारणा का उपयोग करके हम अभिलंब की प्रवणता ज्ञात कर सकते हैं। तो अभिलंब की प्रवणता होगी ऋण एक बटे एम, जहां पर एम स्पर्श रेखा की प्रवणता है। और फिर हम दो बिंदु से होकर के जाने वाली रेखा की सूत्र का उपयोग करके अभिलंब का समीकरण ज्ञात करेंगे। आइए देखते हैं।
वक्र y equal to f of x के बिंदु x1 y1 पर अभिलंब का समीकरण। Equation of the normal to the curve y equal to f of x at the point x1 y1।
एक वक्र के किसी बिंदु पर अभिलंब एक रेखा है जो उस बिंदु पर स्पर्श रेखा के लंबवत है तथा उस बिंदु से गुजरती है। जिस प्रकार आप चित्र में देख सकते हैं कि y equal to f of x के बिंदु P पर PT एक स्पर्श रेखा है तथा PN स्पर्श रेखा PT के बिंदु P पर लंब है। इस प्रकार PN वक्र के बिंदु P पर अभिलंब है। अब P x1 y1 पर स्पर्श रेखा की प्रवणता dy by d x at the point x1 y1 है। माना P x1 y1 पर अभिलंब की प्रवणता स्मॉल m है, तब अभिलंब स्पर्श रेखा पर लंबवत है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि दो परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है। तो इस अवधारणा का उपयोग करेंगे और हम लिखेंगे अभिलंब की प्रवणता है m और स्पर्श रेखा की प्रवणता है dy by d x at x one y one equal to minus one. यहां से हमें स्मॉल m या m का मान ज्ञात करना है, तो dy by D x को हम पक्षांतर कर देंगे तो हमें मिल जाएगा m equal to minus one upon d y by d x at the point x one y one. तो इस प्रकार x1 y1 पर अभिलंब की जो प्रवणता है यह हमें मिल चुकी है, ये है minus one upon d y by d x at the point x one y one. अतः बिंदु x1 y1 पर अभिलंब का समीकरण हम इस प्रकार लिख सकते हैं। और यहाँ पर हम अभिलंब का समीकरण लिखने के लिए सरल रेखा के उस सूत्र का उपयोग करेंगे जिसमें सरल रेखा दो बिंदुओं से होकर के जाती है। माना बिंदु P x1 y1 और Q x2 y2 है, तो उस रेखा का समीकरण जो कि PQ से होकर के जाती है यह होता है y minus y one equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one, जहां पर y two minus y one upon x two minus x one उस रेखा की प्रवणता है। तो इस प्रकार अभिलंब का समीकरण हमें प्राप्त होगा y minus y one equal to minus one upon d y by d x at the point x one y one into x minus x one. अब इसे यदि पक्षांतर करके लिखना चाहें, dy by D x को लेफ्ट में पक्षांतर कर दें और उसके बाद राइट हैंड साइड में जो ऋणात्मक पद है उसको लेफ्ट में ट्रांसफर करके हम धनात्मक में परिवर्तित कर दें, तो इस प्रकार हमें समीकरण प्राप्त होगा dy by d x at the point x one y one into y minus y one plus x minus x one equal to zero. आइए देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न जहां पर हम किसी फलन के किसी वक्र के बिंदु पर अभिलंब का समीकरण ज्ञात करेंगे।
तो आपने यह जाना कि दिए गए स्पर्श रेखा के अभिलंब का समीकरण किस प्रकार ज्ञात करते हैं। आइए सरल करते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्नों को। निम्नलिखित वक्रों के अभिलंब का समीकरण ज्ञात कीजिए। पहला प्रश्न है कि y square equal to x cube के बिंदु चार आठ पर। तो अभिलंब का समीकरण ज्ञात करने के लिए दिए गए वक्र के समीकरण से पहले हम प्रवणता ज्ञात करते हैं, अर्थात dy by D x जिस बिंदु पर निकालना है वह बिंदु का मान हम रखते हैं और हमें m का मान मिलता है। जैसे कि आप जानते हैं कि दो परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है। तो दी गई प्रवणता, तो जो हमने प्रवणता का मान निकाला है वह मान और अभिलंब की प्रवणता, इन दोनों का गुणनफल ऋण एक होगा। इस गुणधर्म का उपयोग करके हम अभिलंब की प्रवणता ज्ञात करेंगे और वह बिंदु दे दिया गया है जिससे कि यह अभिलंब गुजरता है, जैसे कि जहां पर है चार आठ। तो दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण जिसकी प्रवणता ज्ञात हो, वह सूत्र हम जानते हैं, यह है y minus y one equal to m into x minus x one. तो इस सूत्र का उपयोग करके इस प्रश्न को हम आगे सरल करेंगे। तो चलिए, दिया गया वक्र ये है y square equal to x cube, मान लेते हैं कि समीकरण एक है। तो समीकरण एक का दो, के दोनों पक्षों का हम x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा two y d y by d x equal to three x square. और यहाँ से हम d y by d x का मान निकाल सकते हैं, तो ये हमें मिल जाएगा d y by d x equal to three x square upon two y. अब जिस बिंदु पर हमें अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना है तो उस बिंदु को रख करके हम वहां पर प्रवणता ज्ञात कर लेते हैं। D y by d x किस बिंदु पर, चार आठ पर। तो यहाँ पर तीन एक्स का वर्ग बटे दो वाई, चार आठ, एक्स का मान चार और वाई का मान आठ रख देते हैं, तो तीन बटे दो गुना एक्स का वर्ग चार का वर्ग और वाई अर्थात आठ। तो इसे सरल कर सकते हैं। देखिए यह है तीन बटे दो, चार चौक सोलह, और ये आठ, आठ और दो दोनों मिला करके हो गए सोलह। तो अल्टीमेटली हमें यहाँ पर m का मान जो प्राप्त हुआ है यह तीन प्राप्त हुआ है। मान लेते हैं कि ये जो समीकरण है यह समीकरण दो है और m का मान जो हमें प्राप्त हुआ है यह तीन है। तो ये हमें जो प्रवणता प्राप्त हुई है यह, यह जो हमें प्रवणता प्राप्त हुई है स्पर्श रेखा की प्रवणता है। तो अभिलंब की प्रवणता ज्ञात करने के लिए तो हम जानते हैं कि अभिलंब की प्रवणता
या फिर अभिलंब और स्पर्श रेखा लंबवत है। माना अभिलंब की प्रवणता m1 है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि परस्पर लंबवत रेखाओं की प्रवणताओं का गुणनफल ऋण एक होता है। M का मान तीन है तो ये लिख देंगे three m one equal to minus one, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा m one equal to minus one upon three. तो ये जो एम वन है यह अभिलंब की प्रवणता है। अब हमें अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना है, तो हम लिखेंगे कि अभिलंब, तो हम लिखेंगे अभिलंब का समीकरण। तो अभिलंब भी एक रेखा ही है और आप जानते हैं कि ये होता है y minus y one equal to m into x minus x one. ये रेखा का समीकरण है जहां पर m रेखा की प्रवणता और x1 y1 यह वह बिंदु का निर्देशांक है जिससे वह रेखा होकर के जाती है। तो हमें वह निर्देशांक दिया गया था चार आठ जिससे कि वह होकर के जाती है। तो y minus Y one, इसका y coordinate ये है आठ, m ये प्रवणता ऋण एक बटे तीन, x minus x one, x को वन का मान हम रखेंगे चार। अब इसका हम तिर्यक गुणा कर देते हैं और आगे सरल करते हैं। तो यहाँ से मिल जाएगा three into y three y minus twenty four equal to minus of x minus one. इसको लेफ्ट में ले आएंगे तो प्लस साइन में आ जाएगा three y minus twenty four plus x minus four equal to zero. और यदि इसे सरल करेंगे तो मिल जाएगा x plus three y minus twenty eight equal to zero. और यही अभिष्ट अभिलंब है या फिर यही अभिष्ट अभिलंब का समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।